हेलो गाईज, वल्कम बैक चैनल ग्रोग कैसे करना है और यूट्यूब पे जितने भी अपडेट्स आते हैं वो मोर और लेस आपके चैनल की ग्रोथ पे इंपक्ट करते ही हैं तो इस प्लाटफोम पे क्या क्या अपडेट्स होते हैं अगर मैं इनके बारे मैं आपको नहीं बताऊं जबकि मेरा कॉंटेंट यूट्यूब ग्रोथ से ही रिलेटेड है तो इस थोड़ी सी नाइनसाफी हो जाती है तो इसलिए मैंने डिसाइड किया है कि अब से मैं अपने चैनल पे यूट्यूब अपडेट्स पर बे वीडियोस बनाऊंगा इस स्टूडियो में कभी किसे वीडियो का मेरा डेटा डेट करते हैं जैसे वीडियो का टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन वगरा हो गया तो इस सारी चीज़ें आप बेसिक इंफो में जाके डेट कर सकते थे जबकि एक advanced settings option होता था जिसमें जाके आप वीडियो की category decide कर सकते थे और साथ में इसकी licensing and comments भी manage कर सकते थे लेकिन आप जो ये advanced settings का tab है ये हट जाएगा और इसके जगह पे आपको more options का एक tab मिलेगा जिसमें आप अपने वीडियो की category, licensing और tax वगरा add कर सकेंगे अब ये तो बहुत simple सी update ही लेकिन जो दूसरी वाली update है वो खास करके small youtubers जिनके 500 subscribers हैं उनके लिए बहुत अच्छी है और वो ये है कि अब अगर आपके channel पे 500 subscribers हैं लेकिन अब अगर आपके 500 subscribers भी हैं तो आप किसी भी channel को अपने वीडियो के title और description में इस तरह से add the rate लगा के mention कर पाएंगे अब इसके बाद जो तीसरा update है वो ये है कि अगर आपका channel monetized है और उसके किसी भी वीडियो पे yellow dollar का shine है में भी किसी copyright claim या कोई और reasons की वज़े से अगर किसी भी वीडियो पे yellow dollar का shine है तो उसको review करने के लिए पहले आप desktop पे या phone पे किसी browser पे जाके ही apply कर सकते थे लेकिन अब आपको review के लिए request करने का option वाइटी studio app में ही मिल जाएगा तो अब अगर आपके किसी भी वीडियो पे yellow dollar का shine है तो आप वाइटी studio app पे जाके उसके लिए review request कर सकते हैं तो अब इन तीनों में से आपको सबसे जादा अच्छा update कौन सा लगा उसके बारे में comment करिए और इन स्क्रीन पे कुछ वीडियोस हैं जो आपके काम की हैं तो आप जाके इन वीडियोस को देख सकते हैं बाकि मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए good bye